अगर आप एक ऐसा चैनल बनाने की सोच रहे हैं जहां पे आपको लाइफ में कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए, जैसे कि आप किसी और का कॉपी पेस्ट वीडियो बनाते हैं तो उस पर कॉपीराइट स्ट्राइक आने की संभावना ज़्यादा होती है, लेकिन आज के इस video में हम आपको बताएंगे ऐसी एक पोर्टल और ऐसी एक ऐप के बारे में जहां जो बिल्कुल फ्री में आपकी होने वाली है। और यहां पे जो भी वीडियो आप खुद से देख सकते हैं, यहां पे लिखा गया है कि क्रिएट एनिमेशन, ठीक है, आप खुद से यहां पे कैरेक्टर बना सकते हैं, खुद से एनिमेशन लगा सकते हैं, खुद से यहाँ पे जो भी लिखना है लिख सकते हैं और उसके बाद खुद से अपना वीडियो बना सकते हैं और जितने देर का चाहे उतने देर का ये वीडियो बना सकते हैं और बिल्कुल फ्री में ये ऐप डाउनलोड करेंगे और बिल्कुल फ्री में आप चलाएंगे। जितना चाहे उतना वीडियो आप मतलब आप बनाइए और जितना वीडियो चाहे आप अपलोड कीजिए। शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो शॉर्ट वीडियो भी अपलोड कीजिए और यहाँ पे लॉन्ग वीडियो बनाना चाहते हैं तो लॉन्ग वीडियो भी बना सकते हैं और उसके बाद आप यूट्यूब, फेसबुक कहीं भी अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों इस मतलब इस ऐप का जो नाम है ये है व्हाइट बोर्ड, ठीक है। ये आपको कैसे डाउनलोड करना है ये भी आपको बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या दिया गया है। पहला दिया गया है कि क्रिएट एनिमेशन, आप यहाँ पे खुद का एनिमेशन बना सकते हैं, खुद का कैरेक्टर बना सकते हैं। और यहाँ पे दूसरा दिया गया है प्रोजेक्ट और तीसरा दिया गया है my work, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्रिएट एनिमेशन करेंगे और जो प्रोजेक्ट आप यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है, जैसे कि एक दो तीन करके अगर बनाते हैं तो यहाँ पे प्रोजेक्ट आपका ऐड होते चलता है और यहाँ पे आप वीडियो जो बनाएंगे, ठीक है, जितना भी काम करेंगे वो प्रोजेक्ट में रहेगा और यहाँ पे my work आपको दिखा देगा कितना वीडियो आपका है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं अपना कैरेक्टर बनाना। तो यहाँ पे क्रिएट एनिमेशन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शॉर्ट लॉन्ग वीडियो का सभी का यहाँ पे दिया गया है। स्क्वायर में अगर आप अपलोड करना चाहते हैं वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे 90 20 और 10 80, ठीक है, ये आप देख सकते हैं 19 20 और 10 80, ठीक है, क्योंकि वीडियो जो बनता है आपका इसी में बनता है। आप अगर चाहते हैं जैसे कि हम आज वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, तो आज यहाँ पे अगर डेट है मतलब जीरो सात जीरो सात और यहाँ पे हमें याद रखने के लिए ये लिखना जरूरी है, ठीक है, जीरो सात जीरो छह, ठीक है, ये हम लिख देंगे और 2023 लिख सकते हैं, ठीक है, ये तो हमने लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देनी है, ठीक है। हमारा यहाँ पे अब शुरू हो चुका है। ये लॉन्ग वीडियो का मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे ही शॉर्ट वीडियो में अगर आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे इसका उल्टा कर दीजिए, ठीक है, जो यहाँ पे यहाँ पे दस अस्सी उन्नीस बीस, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जो भी आपको लिखना है याद रखने के लिए वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका शॉर्ट वीडियो के लिए हो जाता है, वो आपका लॉन्ग वीडियो के लिए हो जाता है। जैसे कि अगर हम शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो बहुत सारी शॉर्ट वीडियो आप ऐसे देखते होंगे जहां पे वो कैरेक्टर बना देते हैं, ऊपर में कुछ लिख देते हैं, हाथ से आपको लिखाता है और नीचे आपको हाथ से लिखाता है। बहुत सारी वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, लेकिन आज हम आपको यूनिक वीडियो बनाना बताएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिप आर्ट यहाँ पे दिया गया है कि क्लिप आर्ट भी यहाँ पे आप लगा सकते हैं, जैसे कि क्लिप आर्ट यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत सारे क्लिप आर्ट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ड्राइंग भी मिल जाएगी बहुत सारे, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारे ड्राइंग है उसके बाद यहाँ पे स्कूल वाली बहुत सारी आपको मिल जाएगी, दिमाग वाली मिल जाएगी, बहुत सारे जितने भी देखेंगे। उसके बाद बिल्डिंग की अगर आप वीडियो बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बिल्डिंग भी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स, सोशल मीडिया, इसके बाद वाटर, इसके बाद फर्च, मतलब जो भी यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद किचन, कैरेक्टर, यहाँ पे आप कैरेक्टर भी देख सकते हैं, जैसे कि ये कैरेक्टर हमें यहाँ पे लेना है, ठीक है। और इस कैरेक्टर को जो है ये बड़ा करना है हमें, ठीक है। यहाँ पे आपको इस कैरेक्टर को पहले बड़ा कर लीजिए, ठीक है। इस कैरेक्टर के बारे में यहाँ पे इस कैरेक्टर को अभी देख रहे हैं कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इस कैरेक्टर को आपको ऐसे ही रखना है, ठीक है, ऐसे रख दीजिए। और यहाँ पे आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसका थोड़ा साइज आप बढ़ा लीजिए, ठीक है, जितना भी साइज करना चाहते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है, जैसे कि यहाँ पे आपको लिखना है कि आप वीडियो कैसे बना सकते हैं, चाहे आप अगर यहाँ पे लिखना चाहते हैं कि खाना कैसे खा सकते हैं, ठीक है, तो जो भी आपको अपने हिसाब से लिखना है, ठीक है, आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं। जैसे कि आप यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, Y O U T U B E, YouTube channel कैसे बनाए, के ए I S C कैसे, बी ए एन ए वाई, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया। और उसके बाद यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला है, तो इसको आप सेव कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे एडिट करना है और इसका साइज आप बढ़ाना चाहते हैं तो अपने हिसाब से आप इसका साइज बढ़ा लीजिए। साइज बढ़ाने के बाद यहाँ पे स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो बहुत सारे स्टाइल आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे कलर भी मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप कलर ले लीजिए, उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये बड़ा सा हो गया, इसको आप यहाँ पे ऊपर कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर करने के बाद यहाँ पे पहले इसको हटा देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका बचा हुआ है नीचे का जगह, ठीक है। नीचे का जगह जो बचा हुआ है उसमें अगर आप चाहते हैं हैंड राइटिंग लगाता है, एनिमेशन लगाना, तो बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। बहुत सारी चीजें आप जितनी भी चीजें हैं सब चीज देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको स्टिकर पे जाना है, ठीक है। उसके बाद गैलरी में आपको चले जाना है, ठीक है। गैलरी में जो भी फोटो आप लेना चाहते हैं, गैलरी में अगर आपने यूट्यूब से रिलेटेड, जैसे कि यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं उससे रिलेटेड, अगर आपको यहाँ पे पूरी वीडियो देखिए आपको खुद समझ में आएगी कि आपको वीडियो कैसे बनानी है और वीडियो बनाने से आपको फायदे क्या होगी, ठीक है। ये एकदम नई और यूनिक ट्रिक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मतलब ऑल वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यूट्यूब चैनल जैसे बनाना है तो आपको इसके बारे में बताना होगा कि यूट्यूब चैनल आप कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम यूट्यूब का ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है, ये लोगो ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे यूट्यूब का जो लोगो है ये हम यहाँ पे ले लिए, यहाँ पे देख सकते हैं, पता नहीं यहाँ पे यूट्यूब ही लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको बड़ा कर लेना है थोड़ा सा, ठीक है, बड़ा कर लीजिए अपने हिसाब से, ठीक है। इसको बड़ा कर लिए और यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे चला के देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। तो यहाँ पे आप चला के देखिए, ठीक है। ये देखिए कि अगर आप यहाँ पे बोल सकते हैं कि Hello Doston, इसको आपको सेव भी करना है और सेव करने के इसमें क्या-क्या बोलना है वो भी आपको बताएंगे, ठीक है। आपको YouTube channel बनाने के लिए कैरेक्टर की जरूरत पड़ती है, कैरेक्टर आपको कैसे लेना है, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं YouTube channel कैसे बनाएं। और उसके बाद यहाँ पे आगे आप बोल सकते हैं, तो यहाँ पे हमें इसे सेव करने के लिए यहाँ पे आपको सेव का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेव वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दे रहा है कि थोड़ा देर वेट कीजिए, आपको बैक नहीं करना है। जैसे कि बैक कर देंगे तो आपका ये सेव नहीं होगा, तो आपका कुछ देर आपको यहाँ पे वेट कर लेनी है। जैसे ही आप वेट करेंगे तो do not press back, ठीक है, आपको बैक करना ही नहीं है। तो थोड़ा देर आपका टाइम लेगा और इसके बाद ये सेव हो जाती है। आपको यहाँ पे कोई भी यहाँ पे वाटर मार्क देखने को नहीं मिलेगा। चलिए यहाँ पे हमारा सेव हो चुका है। जैसे ही हम अपने मोबाइल पे बैक आएंगे, बैक आने के बाद यहाँ पे आपको काइनमास्टर ओपन कर लेना है। जैसे कि काइनमास्टर आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा आसान से, बिल्कुल फ्री में आपको काइनमास्टर डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि एडिट जो करेंगे वो यहीं से करने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे आपको एक न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार ऑप्शन पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको दो ही ऑप्शन काम के होंगे, जैसे कि सोलह इंटू नाइन जिसमें लॉन्ग वीडियो बनाएंगे और यहाँ पे नाइन इंटू सोलह जिसमें शॉर्ट वीडियो बनाएंगे। तो हमारा यहाँ पे शॉर्ट वीडियो मैंने बनाया था। अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाते हैं तो सोलह इंटू नाइन पे क्लिक करना है, शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो नाइन इंटू सोलह पे क्लिक करना है। तो हमें नाइन इंटू सोलह पे क्लिक कर देना है, उसके बाद क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे लॉन्ग और शॉर्ट दोनों आप बना सकते हैं और यहाँ पे शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो ज्यादा सब्सक्राइबर और ज्यादा व्यू भी आएगा, तो आपका सब्सक्राइबर बढ़ने के साथ साथ आपका यूट्यूब चैनल जो है वो बूस्ट कर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मेरा, मेरा मतलब जो डाउनलोड किया था वो यहाँ पे हमारा डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे हमें डाउनलोड वाले सेक्शन पे आ जाना है। यहाँ पे हमारा डाउनलोड पूरी तरह से हो गया है, ठीक है। यहाँ पे आपको चला के दिखा देते हैं कि कैसा ये आपको दिख रहा है। उसके बाद आपको बताएंगे कि अगर आप वीडियो बनाते हैं तो इसमें आवाज कैसे देनी है और बैकग्राउंड में आप थोड़ा म्यूजिक लगा सकते हैं जिससे आपका यहाँ पे देखने में अच्छा लगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे आप बहुत सारी चीजें लगा सकते हैं, जैसे कि खाने वाली अगर वीडियो बनाते हैं, मैगी बनाते हैं तो मैगी से रिलेटेड आप यहाँ पे फोटो लगा सकते हैं और हाथ से यहाँ पे चलेगा तो ये एक तरह से हैंड राइटिंग वाली हो जाती है जिससे लोगों को देखना भी पसंद आता है, अच्छा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बोलने के लिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग वाले सेक्शन पे चले जाना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो भी चीजें बोलना चाहते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया था यूट्यूब चैनल कैसे बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे बताएंगे कि Hello Doston, जैसा कि आपको पता है कि अगर आप एक यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो उसके लिए सबसे पहले एक कैरेक्टर होना जरूरी है, तभी जाके आप एक यूट्यूब चैनल बना सकते हैं। और यूट्यूब चैनल बनाने के लिए आपको यहाँ पे जो कैरेक्टर रहेगा उस पर क्या-क्या बुलवाना है, जैसे कि आप यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो उसको कस्टमाइज कैसे करेंगे, यूट्यूब के बारे में चलिए पूरी जानकारी देते हैं, वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा और ये चीजें आप यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका कैरेक्टर है और जो आपकी आवाज है वो आपका यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुका है। अगर आप आवाज बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे आवाज वाले ऑप्शन पे और मिक्सर पे चले जाएंगे। इस आवाज को आप 200% कर सकते हैं, जैसे कि आपका आवाज बहुत कम है तो उस आवाज को आप आगे भी बढ़ा सकते हैं, ज्यादा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे म्यूजिक आप बैकग्राउंड में लगा सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे ऑडियो पहले पे क्लिक करना है और यहाँ पे म्यूजिक वाले सेक्शन में चले जाना है। नॉन कॉपीराइट म्यूजिक आपको बहुत सारी मिल जाती है, यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएगी और यहाँ पे गूगल पे भी मिल जाएगी, जहां से भी डाउनलोड करना है आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने डाउनलोड किया था, जैसे कि ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है और यहाँ पे हमारा म्यूजिक आ चुका है। म्यूजिक को क्या करेंगे, हम यहाँ पे म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मिक्सर पे जाएंगे और यहाँ पे म्यूजिक की आवाज़ जो है वो बहुत ही कम कर देंगे, ठीक है। कम करने से ये होगा कि हमारा म्यूजिक जो पीछे से बजेगा वो बहुत ही कम बजेगा और हमारा जो आवाज़ रहेगा वो सॉलिड रहेगा, ठीक है, जिसके कारण हमारी वीडियो जो है वो हंड्रेड परसेंट वायरल होने की गारंटी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे अगर हम चला के भी देखेंगे तो आपको इसमें आवाज़ भी आएगा मेरा और यहाँ पे आपको म्यूजिक भी आएगी। कैसी लगी वीडियो comment में जरूर बताइए। और ये एक यूनिक कंटेंट था जिसको मैंने सोचा कि आपको बता दिया जाए और आप भी ऐसे चैनल बना के और बहुत ही आगे जा सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब चैनल पे अभी शॉर्ट वीडियो बहुत ही तगड़ी वाली बन रही है। अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे।